भादरपद माहा की शुरुवात हो गई है। दौपर यूग में इसी महीने के कृष्ट पॉक्ष की अस्ठमी तिति को बगवान स्रीकिष्ण का जन्म हुआ था। हर साल भादबत महास के कृष्ण प्रक्ष की अस्टमी दिती को पूरे देश में स्रिकिष्ण जर्म उस्तों का पर्व मनाया जाता है। इस दिन लड्डू गोपाल की पूजा की जाती है और हर घर में उनका जिन्म होता है। पंचांग के अनुसार इस बार जर्म आस्टमी के दिन कई अद्मुस सयोग भी बन रहे हैं। काशी के जोतिसा चार्ड पंडित संजय उपाद्या ने बताया कि 26 अगस्ट को सुभा आट बचकर बीस मिनट से अस्टमी दिती की शुरुआत हो रही है। कि इस दिन अस्टमी का प्रादुर्भाव प्राता आड बचकर के बीस मिनट से प्रारंब होगा और दूसरे दिन 27 अगस्ट को प्राता चाबचकर शुरुआतिस मिनट कर रहे हैं। और उशी दिन जो है रोहणी नक्षत रात्री में 9 बचके 10 मिनट से प्रारंब होगा और दूसरे दिन 8 रात्री में 8 बचकर के 20 मिनट तक रहेगा। तिस वज़ा से 26 अगस्त को धिन शोमवार को स्रीकृष्ण जन्माष्टिमी मनाए जाएगी। और इस बार की स्रीकृष्ण जन्माष्टिमी में विशेस योग है। विशेस योग वह यह है कि मद्रात्री में रोहिणी नच्छत्र होने के कारण या जैनती नामक योग का निर्माण करती है। विश्णु धर्मुत्तर पुराण में कहा गया है कि जब जैनती नामक योग हो तो उसमें भगवान स्चतुरभुई भगवान स्रीकृष्ण की पूजा करने शे पाट करने शे उनकी अर्चन करने से उनके विग्र का कमल के पूलों से अन्पुस्पों से अर्चन करने से त झाल झाल